नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडन रेसिपी में। चलिए शुरू करते हैं। ये कटोरी चने की दाल है, धुली हुई, और ये छोले हैं, kabli chana जिसको बोलते हैं, आंवला है। ये चार से पाँच पीस मैं ले ली हूँ। ये आंवला का अचार है, आप सूखी हुई आंवला भी ले सकते हैं। और इसके साथ लाल मिर्च, तेज़पात, हल्दी, नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग। ये बहुत चटपटी रेसिपी बनने वाली है। बहुत आज से पहले तो आप नहीं देखे होंगे। एक बार इस तरह से मेरे kabli chana बना के देखिए, यकीन मानिए वह आप हलवाई वाले छोले भूल जाएंगे। और इसी में चने की दाल को मैं डाल दे रही हूँ। धोई हूँ तो थोड़ा सट चुका है। ये बहुत ही बहुत ही जायकेदार बन के तैयार होती है। आंवला डाल देती हूँ। आंवला से तो इसका रंग भी बहुत अच्छा आता है, प्लस टेस्ट भी थोड़ा सा अच्छा हो जाता है। हमारे यहाँ छोले में आंवला डाल के रेगुलर बनाई जाती है, इसलिए हम लोग बनाते हैं। अगर आप नहीं बनाते हैं तो आप ना डालें। आप चाय पत्ती डालें या जो भी डालते हैं, अनार दाना, इसी के अकॉर्डिंग मैं पानी ले ली हूँ। डेढ़ गिलास पानी लमसम ली हूँ, क्योंकि चना दाल है, छोला तो फूली हुई है, पानी एब्जॉर्ब नहीं करेगी, पर चना दाल पानी को एब्जॉर्ब करेगी, इसलिए पानी एक उंगली ऊपर ही रखें ताकि दाल जले ना। और इसको मैं तीन से चार सीटी दूंगी, साथ में एक चमचा घी। इसमें इसका फ्लेवर अच्छा आता है और दाल फेंकेगी नहीं जब सीटी लगेगी तो बाहर। चलिए गैस की ओर, मैं गैस पर रख दी हूँ। ये चार, तीन से चार सीटी मैं ली थी, एक तेज पे, और बाकी तीन सीटी सिम पे ली हूँ। और अच्छे से सीज गई है, क्योंकि kabli chana को हम रात भर फूलने के लिए रख दिए थे तो अच्छे से फूल चुकी है। और जो भी इसमें है तेज़पात, लाल मिर्च, इसको डिस्कार्ड कर दे, अब इसकी ज़रूरत नहीं है। इसका फ्लेवर इसमें आ गया। देखिए अच्छे से चना दाल भी बहुत अच्छे से सीज गई। आपके पास कम छोले हों तो एक कटोरी चना दाल मिला ले, तो इसके लिए तड़का है। तेज़पात, दो इलायची, दालचीनी, दो लौंग, जीरा, लाल मिर्च। आप चाहे तो इसमें बड़ी इलायची भी ले सकते हैं, पर हम गरम मसाला डालेंगे इसलिए नहीं लिए। ये सारे मसाले, रेगुलर मसाले, अदरक लहसुन कटी हुई चार से पाँच कली लहसुन की और हाफ इंची अदरक। प्याज मैं एक ही ली हूँ, ज़्यादा मतलब प्याज नहीं, एक बड़े साइज़ का प्याज है, इतने ही से काफ़ी। और दो टमाटर ली हूँ। तड़का मैं डाल दूँगी। तेल गरम हो चुकी है, मस्टर्ड ऑयल है, सरसों की तेल।
तेल अच्छे से तड़के तभी तड़का डालें और इसमें कटी हुई लहसुन अदरक। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है दोस्तों, बहुत ही अच्छी। एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरह का ये रेसिपी मेरे तरीके से, ये बहुत मज़ेदार बनी है। और प्याज, ये मैं अपने घर की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हमारे यहाँ कभी-कभी इस तरह से भी बनाई जाती है।
अच्छा नहीं है।
इसके साथ हींग डाल देंगे। हींग और थोड़ी सी अजवाइन कुटी हुई डाल दिए थे ताकि इसमें हाजमे के लिए ठीक हो बस। इसी के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट एक से डेढ़ चमचा, बहुत कम मसालों के साथ में बना रही हूँ। रेगुलर मसाला हाफ हाफ चम्मच, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च। हल्दी पहले भी डाली थी तो हल्दी बहुत थोड़ी सी ही ली हूँ मैं, हाफ से भी कम। और इसी में अच्छे से मिला दूँगी। और इसी में टमाटर, और इस एक टमाटर है बड़े साइज़ के, इसी में थोड़ा पानी डाल दी हूँ ताकि मसाला जले ना। और अच्छे से भून लूँगी। अगर आप मेरी वीडियो से ज़रा सा भी कनेक्ट कर पाते हैं, वीडियो ज़रा से भी न्यू लगती है अर्चना हिडन रेसिपी को, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। आप मेरे बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक पहुँचे। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, कहीं से भी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है, अब ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। और देखिए कितना अच्छे से है, मैं दो चार बार ढाँप के भूंजी हूँ, लो टू मीडियम में ही भूनी हूँ, ज़्यादा तेज़ करके ना भूंजे। देखिए इसका टेक्सचर मैं दिखा देती हूँ, अच्छे से भून गई है। थोड़ा सा प्याज और गलेगी, थोड़ा सा और सॉफ्ट हो जाएगी। जब मैं इसमें छोले डालूँगी तो और सॉफ्ट हो जाएगी, उसके साथ भी थोड़ी भुनेगी। मैं थोड़ी देर और ढाँप दी थी कि थोड़ा और भुन जाए। अच्छे से तेल सेपरेट हो चुका है और इसी में छोले को मैं डाल दी हूँ। अच्छे से मिला दूँगी चारों तरफ से। देखने ही से आपको कितना टेम्पटिंग लग रहा होगा। ये है भी उतनी टेस्टी, महक तो मत पूछिए, बहुत ही शानदार हमारे किचन में आ रही है।
एक बार ज़रूर ये रेसिपी आपको ट्राई करना बनता है। अगर आपके घर में बनती है तो ज़रूर कमेंट में लिखें। ऐसे बहुत घरों में बनती ही होगी, क्योंकि ये बहुत नई रेसिपी नहीं है, ये बहुत पुरानी है, पर आज भी ये बहुत नई लगती है। हमारे घरों में कभी कुछ सामान कम ज़्यादा हो जाया करता था तो इसी तरह से एडजस्ट करके बना जा, बनाया जाता था, क्योंकि उस वक्त ज्वाइंट फैमिली होती थी। आज भी मैं ज्वाइंट फैमिली में ही रहती हूँ। और देखिए कितने अच्छे से बन के तैयार हो गए हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग गरम मसाला, ये होममेड गरम मसाला है। आप ज़रूर से जाके मेरे ये वीडियो देखें यूट्यूब पे, बहुत अच्छी गरम मसाला है। सोलह मसालों से मिल के बनाई गई है, बहुत टेस्टी होममेड गरम मसाला है। साथ में कुछ धनिया के पत्तियाँ, आपको जितना जी चाहे उतना डालें। और देखिए उबाल आ चुकी है, बनके तैयार हो गई है। दो मिनट के लिए मैं छोड़ दी थी स्थिर होने के लिए। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ कितना टेस्टी, कितना शानदार बना है। आप यकीन मानिए, इतने एक कटोरी छोले से इतने लोगों के लिए बन के तैयार हुई है। और बहुत गाढ़ी, बहुत कम मसालों में बहुत गाढ़ी बन के तैयार हुई है। और बहुत हल्की फुल्की, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं लगना है, लग, लगेगा ये खाने से। इतने छोले सात से आठ लोगों के लिए सफिशिएंट है एक टाइम के लिए। देखिए कितना देखने से टेम्पटिंग लग रहा है। ऊपर से रोगन डाल दी थी और इसमें धनिया के पत्तियाँ को छिड़क दी हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी प्याज को बुरक दी हूँ, क्योंकि छोले या तड़का जो भी इसको बोलिए ऐसे ही लगता है। मिर्ची जो देखने से तो अच्छी लगती है, खाने में भी अच्छी लगती है। आप देखिए कितना ये अच्छी लग रही है देखने से, खाने में उतनी टेस्टी। मैं दूसरे ही तरीका में दिखाती हूँ, आप इसको दूसरे तरीका से कैसे भी खा सकते हैं। आप इसको चाट बना के भी खा सकते हैं। इसी में प्याज को बुरक दीजिए, थोड़ी सी टमाटर कटी हुई, खीरा कटी हुई, वीट कटी हुई, बहुत अच्छी लगती है धनिया की पत्तियाँ और लेमन डाल दे। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखने से ही बहुत अच्छी, खाने में भी बहुत अच्छी है, तो आप ज़रूर बनाएं, अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और नहीं बनाए हैं तो। Thank you for watching.